Hello student, I Nisha Barsha Salve और Biology मेंटोर। तो बच्चों आज हम बात कर रहे हैं हमारे सीड के बारे में, यानी कि आज हम पढ़ेंगे मोनोकॉट सीड क्या होते हैं, डायकॉट सीड क्या होते हैं, उनके क्या कैरेक्टरिस्टिक्स और फीचर्स होते हैं, क्या-क्या चीज़ें उनको एक दूसरे से डिफरेंशिएट करती है, राइट। और साथ ही साथ हम थोड़ा एम्ब्रियो के बारे में पढ़ेंगे, राइट, क्योंकि सीड पढ़ेंगे तो डेफिनेटली है एम्ब्रियो के बारे में पढ़ेंगे, कौन से नॉन एम्ब्रियोनिक सीड है, कौन से एम्ब्रियोनिक सीड है, ये सारी चीजें हम बात करेंगे, राइट। तो चलो फटाफट से आ जाओ। What is seed? Seed क्या है? Ovule after fertilization. Ripened ovary था फ्रूट, और यहाँ पर जो ओव्यूल बनेगा आफ्टर फर्टिलाइजेशन वो किस में चेंज हो जाएगा? सीड में। ध्यान रखेंगे पोस्ट फर्टिलाइजेशन के बाद कौन-कौन से इवेंट हो रहे हैं, right. A seed is made up of seed coat and an embryo. दो ही चीजों से बना हुआ है, बाहर सीड कोट होता है और अंदर एम्ब्रियो होगा, तो एम्ब्रियो का structure is good, right, important है। तो यहाँ पर अपन बात करें एम्ब्रियो की, राइट। तो ये है हमारा एम्ब्रियो। एम्ब्रियो का स्ट्रक्चर की हम बात करें तो outer most layer, covering layer, covering layer है, मैं बनाई देती हूँ वो ज्यादा ईजी रहेगा, ठीक है, बनाते हुए समझाऊंगी तो ज्यादा ईजी रहेगा। हम्म, तो एम्ब्रियो का स्ट्रक्चर अपन ड्रॉ कर रहे हैं बच्चों। जो सबसे आउटर मोस्ट लेयर होती है इसको हम कहते हैं इंटेग्यूमेंट। इंटेग्यूमेंट जो कि क्या करती है, सुरक्षा करती है, किसका? न्यूसेलस का। न्यूसेलस का याद करो एंजियोस्पर्म में जब हमने पढ़ा था तो उसके अंदर हमने इस चीज़ के बारे में सारी जानकारी दी थी, सारा डायग्राम हमने बहुत अच्छे से देखा था, राइट। तो हमें वही चीज़ अभी रिकॉल करनी है, रिवाइज करनी है, ज़्यादा कुछ नहीं है। क्यों? क्योंकि आगे हम फर्दर जब और चैप्टर पढ़ेंगे तो उसके अंदर हम पूरा फर्टिलाइजेशन देखेंगे, डबल फर्टिलाइजेशन क्या होता है, एंडोस्पर्म थ्री एन क्यों होता है, ये हम फर्दर बाद में बात करेंगे। अभी जो हमने देखना है इस, अ, टॉपिक के एस्पेक्ट में वो हम समझ रहे हैं, राइट। तो सबसे पहला इंटेग्यूमेंट, फिर हम बोलेंगे ये न्यूसेलस है, ये एंटीपोडल सेल है, ये सिनर्जिड सेल है, ये एग सेल है, ये सेंट्रल सेल है, ठीक है, ये बात हो गई। फिर हम बात बोलेंगे ये जो एक छोटा सा पोर होता है इसको हम बोलते हैं micropyle, micropylar end. Micropylar end के जस्ट अपोजिट वाला एंड होता है वो होता है चलाजल एंड।
राइट। ये होती है फ्यूनिकल। फ्यूनिकल क्या होती है? Funicle stalk of endosperm, stalk of embryo. Embryo का जो स्टॉक होगा वो क्या कहलाता है? फ्यूनिकल कहलाता है, ठीक है। अब देखो यहाँ से जब ये फ्यूनिकल टूटती है तो वहाँ पर एक मार्क बन जाता है, स्कार बन जाता है, जिस स्कार को हम कहते हैं हाइलम, राइट। हाइलम हो गया, फ्यूनिकल हो गया, माइक्रोपाइलर एंड हो गया, इन, इंटेग्यूमेंट हो गया, न्यूसेलस न्यूट्रिशन प्रोवाइड कराएगा, चलाजल एंड माइक्रोपाइलर एंड के just opposite. Is that clear? तो आ जाओ, चलाजल एंड आउटर और इनर इंटेग्यूमेंट अपन पढ़ेंगे जब अपन डाइकॉट और मोनोकॉट सीड की बात करेंगे तब। ये एम्ब्रियोसेक है ही, हाइलम, फ्यूनिकल, न्यूसेलस, डन। आ जाओ, अब देखो क्या होता है कि ये जो ओव्यूल मैंने बनाया है ये कैसा है? इन्वर्टेड है, इन्वर्टेड है, इन्वर्टेड है तो उसको हम क्या कहेंगे? ये है एनाट्रॉफस ओव्यूल, ठीक है, जिसमें ये उल्टा होता है लाइक this. एंजियोस्पर्म में मोस्टली जो आपको ओव्यूल मिलेगा वो एनाट्रॉफस मिलेगा। अब होता है एक और ऑर्थोट्रॉफस, ठीक है, ऑर्थोट्रॉफस की हम बात करें, यहाँ पर ये जो है माइक्रोपाइलर एंड है, ये हमारा चलाजल एंड है, यहाँ पर हाइलम है, ये हमारा फ्यूनिकल है, स्टॉक ऑफ ओव्यूल, ये हो गया। अब देखो माइक्रोपाइलर एंड और हमारा चलाजल एंड और फ्यूनिकल एक लाइन में है, एक सीध में है, तो इसको हम कहते हैं ऑर्थोट्रॉफस ओव्यूल, ठीक है, ऑर्थोट्रॉफस ओव्यूल। डन, दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया। आ जाओ, embryo is most important part of the seed. Embryo जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है सीड का, विच रिप्रेजेंट मिनी और टाइनी फ्यूचर ऑफ प्लांट। वही तो करता है, एम्ब्रियो से ही तो हमारा फर्दर क्या बनेगा, बनेगा प्लांट बनेगा, जिसमें हम रूटिंग करवाएँगे, शूटिंग करवाएँगे। Embryo develops from fertilize egg, fertilize egg से बनेगा zygote. The embryo is made up of radicle and embryonal axis.
रेडिकल से बनेगा और एम्ब्रियोनल एक्सिस से बनेगा, राइट। तो एंडोस्पर्म क्या है? एंडोस्पर्म जो भी उसमें न्यूट्रिशन प्रोवाइड कराता है वो एंडोस्पर्म होता है। Is that clear? It is a nutritive tissue which may present और एब्सेंट इन द सीड। अब सीड में प्रेजेंट है या नहीं है, तो सीड इस तरीके से तीन तरह का होता है, ठीक है, एंडोस्पर्मिक, एक्स एल्ब्यूमिनस या फिर हम बोलेंगे पेरिस्पर्मिक, ठीक है। तो the angiospermic seed classified into two categories, ठीक है, कौन सी है जो कि प्रेजेंस को बताती है कि एंडोस्पर्म इसमें प्रेजेंट है या नहीं है। तो we have non endo endospermic और एक्स एल्ब्यूमिनस सीड। इसके अंदर क्या होगा, देखो नॉन एंडोस्पर्मिक यानी कि एंडोस्पर्म प्रेजेंट ही नहीं है, ठीक है, एंडोस्पर्म प्रेजेंट ही नहीं है, तो such type of seed do not have endosperm at maturity, maturity पे नहीं होगा, therefore they called as non endospermic और एक्स एल्ब्यूमिनस सीड। तो एग्जाम्पल है देखो जिसमें एंडोस्पर्म नहीं होगा, क्यों क्यों नहीं होगा, याद रखने का तरीका है, जैसे अपन बात करें, ठीक है, ये है हमारा चना। चना हमारा कैसा है, दो कॉटिलेडन प्रेजेंट होती है, डाइकॉटिलेडन है। तो एक बार बताओ एंडोस्पर्म है वो कैसा है, न्यूट्रिटिव है, न्यूट्रिशन देता है। अब दो कॉटिलेडन होगी तो उसको न्यूट्रिशन ज़्यादा चाहिए होगा, तो वो क्या करता है, सारा का सारा एंडोस्पर्म अपने आप में एब्जॉर्ब कर लेता है और दो कॉटिलेडन बना लेता है। तो आपको ध्यान रहेगा कि जो हमारा नॉन एंडोस्पर्मिक है, जिसमें हमारा एंडोस्पर्म नहीं पाया जा रहा है, क्यों, क्योंकि ऑलरेडी एब्जॉर्ब कर लिया गया है, तो वो कौन सा होगा, मोस्टली डाइकॉट में ये कंडीशन होती है, ठीक है, कैसे में होती है, डाइकॉट में कंडीशन होती है। But castor seed is endospermic, जो कैस्टर सीड है वो कैसा है, एंडोस्पर्मिक है। कैस्टर हालांकि क्या है, डाइकॉट है, बट फिर भी इसके पास कैसा है, एंडोस्पर्मिक है ये। नॉन एंडोस्पर्मिक डाइकॉट सीड कौन कौन से हैं, तो example gram, pea, bean, cucumber, right. यदि हम बात करें नॉन एंडोस्पर्मिक मोनोकोट, कुछ मोनोकोट होते हैं जिनके पास एंडोस्पर्म नहीं पाया जाता है, जैसे कि पोथोस, मनी प्लांट, राइट। अब हम बात करेंगे एंडोस्पर्मिक। एंडोस्पर्मिक मोस्टली कौन होते हैं, वो होते हैं हमारे मोनोकॉट, ठीक है। जब मोनोकॉट का डायग्राम देखोगे तो कुछ इस तरह का होता है, तो ये जो पार्ट होता है वो एंडोस्पर्म वाला होता है, राइट। तो दैट मीन्स मोनोकोट के पास एंडोस्पर्म होता है। ये हमारे पास दो कॉटिलेडन नहीं बनाती, एक ही कॉटिलेडन में बोलती है कि हाँ मैं तो एंडोस्पर्म रखूंगी, उसी से पूरा न्यूट्रिशन लूंगी। तो ये कैसा होता है, एंडोस्पर्मिक प्लांट होता है या सॉरी एंडोस्पर्मिक सीड होता है। तो this type of seed food is store in endosperm, such seed are called endospermic seed या फिर albuminous seed. The endospermic tissue in this seeds utilize during the germination of seed. Germination of seed होगा तो यूटिलाइज कर लेते हैं, राइट।
Their cotyledons are thin, thin होगी और मेम्ब्रेनस होगी। Example most of monocot seed such as wheat, rice and maize etcetera. फिर एंडोस्पर्मिक डाइकॉट सीड, देखो कुछ एंडोस्पर्म है, जैसे अभी हमने बात करी, कुछ, कुछ डाइकॉट्स हैं जिसके लिए हमने बात करी थी कि उनके पास भी एंडोस्पर्म होता है, जैसे कि कैस्टर, ठीक है, कैस्टर, पपाया, कॉटन। हालांकि ये डाइकॉट है बट इनके पास फिर भी क्या होगा, एंडोस्पर्म होगा। Endospermic monocot, maize, rice, wheat, right. फिर seed has two type, monocot and dicot. इसकी हम बात करेंगे, इससे पहले हम बात करेंगे पेरिस्पर्मिक की, ठीक है। पेरिस्पर्मिक, पेरिस्पर्मिक का मतलब होता है कि जर्मिनेशन के दौरान कभी-कभी न्यू सेलस जो होता है, ठीक है, न्यू सेलस को as a stored nutrition value के तौर पे उसको रख लिया जाता है। मतलब वैसे तो जर्मिनेशन ऑफ सीड होता है तो पूरा न्यू सेलस को खा लिया जाता है, एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, बट कुछ सीड्स में न्यू सेलस बच जाता है जिससे कि बाद में वो अपना न्यूट्रिशन कंप्लीट करते हैं। तो ऐसा सीड कहलाता है पेरिस्पर्मिक। क्या कहलाएगा? Perispermic, right. तो मोनोकॉट जो होते हैं वो वीट और maize, dicot gram and pea. Now we have structure of dicotyledon seed. Dicotyledon seed का स्ट्रक्चर हम बिल्कुल अच्छे समझेंगे। मोनोकॉटिलेडन सीड में क्या चीजें नहीं हैं और डाइकोटिलेडन सीड में क्या चीजें नहीं हैं। तो यदि हम डाइकोटिलेडन सीड की बात करें तो बच्चों आपको पता है कैसा होगा, ये नॉन एंडोस्पर्मिक होगा। क्यों? क्योंकि इसके पास क्या है, टू कॉटिलेडन्स है, राइट। जबकि मोनोकॉट के अंदर क्या होता है, एक ही कॉटिलेडन होती है और उसके अपर पार्ट में क्या होता है, एंडोस्पर्म स्टोर रहता है। Is that clear? तो स्ट्रक्चर में आप देखोगे तो यहाँ पर हमारे पास सीड कोट जो होता है वो टू लेयर से मिलकर के बना होता है, राइट। यहाँ पर आप देख रहे हो टू कॉटिलेडन हमारे पास प्रेजेंट है, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, डाइकोटिलेडन सीड, राइट। इस सीड पे हमारे पास टू कोटिंग पाई जाती है और इन टू कोटिंग्स के जो नेम होते हैं, जो सीड की कोट्स होती हैं, वो दो लेयर प्रेजेंट होते हैं, एक होता है इनर लेयर और एक होता है आउटर लेयर। अब बच्चों क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनर लेयर जो डाइकोटिलेडन सीड है उसका जो सीड कोट है उसका इनर लेयर को क्या कहते हैं और उसकी आउटर लेयर को क्या कहते हैं। तो इनर लेयर के बारे में आप बात करोगे तो उसको हम कहते हैं टेगमेन और जो आउटर लेयर है उसको हम कहते हैं टेस्टा। अब जब हम एग्जाम देखने जाते हैं, एग्जाम करने जाते हैं, तो हम लोग कंफ्यूज रहते हैं, अच्छा इनर लेयर टेगमेन थी कि टेस्टा थी, राइट। तो इसके लिए हम एक छोटा सा ट्रिक कर सकते हैं, बातों में पता लग जाएगा। जैसे देखो यहाँ पर हम बोल रहे हैं टेस्टा, ठीक है, टेस्टा, और यहाँ पर है मैन यानी कि ह्यूमन आदमी। अब वही आदमी बनेगा या वही आदमी मजबूत होगा जो बार-बार टेस्ट में सफल हो जाएगा, राइट। तो आपको पता है प्रेशर किस पे होगा, जो आउटर लेयर होगी, है ना, जो इस सीड कोट की आउटर लेयर होगी उसी पे प्रेशर पड़ेगा ज़्यादा एनवायरमेंटल फैक्टर का। तो ये यहाँ पर इसका क्या हो रहा है, बार बार टेस्ट हो रहा है ना, क्योंकि एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं, ठीक है। तो इस एनवायरमेंटल फैक्टर में ये क्या करेगी, बार बार टेस्ट देगी, जिससे अंदर क्या बन जाएगा, टेगमेन बन जाएगा। इज दैट क्लियर? आई बात समझ में? तो आउटर लेयर क्या हो गई, टेस्टा हो गई, और अंदर क्या बन जाएगा, टेगमेन बन जाएगा। तो टू लेयर्स हमें समझ में आ गई, testa outer layer, outer layer and tegmen जो है हमारी इनर लेयर है। डन, आ गई बात समझ में। अब देखो एक बार कलर चेंज कर लें अपन। हम्म, अब यहाँ पर प्लूम्यूल और हमारे पास आ रहा है रेडिकल, राइट। तो यहाँ पर एक पॉइंट आप देख रहे हो, इसको हम कहते हैं एम्ब्रियोनिक एक्सिस, ठीक है। आपके NCERT के बुक में बहुत अच्छा डायग्राम दे रखा है। यहाँ पर ये पॉइंट जो है इसको हम कहते हैं एम्ब्रियोनिक एक्सिस। एम्ब्रियोनिक एक्सिस के जस्ट ऊपर क्या होता है, प्लूम्यूल, ठीक है। और एम्ब्रियोनिक, जैसे ये एम्ब्रियोनिक एक्सिस है, इसके जस्ट ऊपर वाला भाग क्या है, प्लूम्यूल। प्लूम्यूल से क्या बनता है, शूट बनती है, राइट। और नीचे कौन सा पार्ट है, रेडिकल। रेडिकल से क्या निकलती है, रूट निकलती है। इज दैट क्लियर? तो यहाँ पर ये वाला जो पॉइंट होगा बच्चों, ये हो गया प्लूम्यूल, और ये वाला जो पार्ट होगा, ये वाला, ये हो जाएगा हमारा रेडिकल। इज दैट क्लियर? दोनों चीज समझ में आ गई। अब बात आती है एपिकोटाइल और हाइपोकोटाइल क्या है। देखो एपिकोटाइल क्या है, एम्ब्रियोनिक एक्सिस का वह पार्ट, ठीक है, एम्ब्रियोनिक एक्सिस का वह पार्ट जो कि प्लूम्यूल और कॉटिलिडनरी जो हमारा पार्ट है उसके बीच में प्रेजेंट होती है। तो it is the region of the embryo axis, ठीक है, एम्ब्रियो एक्सिस का वह रीजन या वह पार्ट जो कि कहां पर है, बिटवीन द प्लूम्यूल, प्लूम्यूल और कॉटिलिडनरी नोड के बीच में प्रेजेंट हो, क्या कहलाएगा, एपिकोटाइल। एपी का मतलब क्या होता है, देखो ऊपर की तरफ ये एक्सिस है, एक्सिस के ऊपर एपी, ठीक है, हाइपो एक्सिस से नीचे किसके बीच में मिलेगा, रेडिकल के बीच में और कॉटिलिडनरी सीड के बीच में मिलेगा, ठीक है, कॉटिलिडनरी नोड के बीच में मिलेगा। Is that clear? Done, दोनों पार्ट समझ में आ गया, तो दोनों चीजें क्लियर हो गई। एपिकोटाइल और हाइपोकोटाइल क्या है बच्चों? एपिकोटाइल का मतलब है कि जो एम्ब्रियो एक्सिस का वह रीजन जो कि प्लूम्यूल और कॉटिलिडनरी नोड के बीच में प्रेजेंट होता है, और हाइपोकोटाइल एम्ब्रियो एक्सिस के नीचे वाला भाग, हाइपो मतलब नीचे बेसल वाला पार्ट और एपी यानी ऊपर वाला पार्ट। तो एम्ब्रियो जो एम्ब्रियो एक्सिस है उसके नीचे वाला पार्ट कहलाता है हाइपोकोटाइल। हाइपोकोटाइल कहाँ मिलेगा? एम्ब्रियो एक्सिस का वह रीजन जो कि रेडिकल और कॉटिलिडनरी नोड के बीच में प्रेजेंट होगा। Is that clear? दोनों चीजें क्लियर हो गई। प्लूम्यूल जहां से शूटिंग होती है, रेडिकल जहां से रूट निकलती है, ये चीजें क्लियर हो गई। अब देखो, अब हम आ जाते हैं माइक्रोपाइल पर, ठीक है। माइक्रोपाइल क्या है? एक पोर होता है बच्चों। ये पोर आपको कहाँ देखने को मिलेगा? ये मिलेगा आपको जो राजमा होता है, राजमा में आप देखोगे एकदम छोटा सा पोर्स निकला हुआ है। ये क्या कहलाता है? Fine pore at the surface of the seed. Seed के सरफेस पे आपको माइक्रोपाइलर रीजन जो है वो देखने को मिल जाएगा। अब हम बात करें हाइलम की। हाइलम क्या है? जहां से स्टॉक निकल रहा हो, ठीक है। A scar on the seed from where funicle और stalk of the seed is borne. जैसे कि अब मटर का आप देखते हो, मटर में जो स्कार दिखता है आपको, मटर का दाना तोड़ोगे, ठीक है, जहां से सीड तोड़ोगे तो वो जो एक निशान दिखता है ना, जहां से आपको लगता है कि अरे यहाँ से मटर का दाना टूटा हुआ है, तो वो स्कार क्या कहलाता है? हीलियम कहलाता है। Is that clear? तो क्या बोला मैंने? A scar on the seed from where funicle और stalk of the seed is born. अब हम बोलते हैं चलाजल रीजन क्या है, ठीक है। Chalazal region, a region where nucellus, ठीक है, न्यूसिलस एंड इंटेग्यूमेंट मर्ज, जहां पर जो इंटेग्यूमेंट क्या है, आउटर कवरिंग है, ठीक है, एक कवरिंग होती है जो प्रोटेक्शन देती है सीड को। जब इंटेग्यूमेंट और न्यूसेलस, ठीक है, दोनों आपस में मर्ज हो जाए, I again repeat, chalazal region क्या है? जब इंटेग्यूमेंट और हमारा जो न्यूसेलस है वो क्या हो जाए, एक दूसरे से मर्ज हो जाए, तो वो वाला पॉइंट कहलाता है चलाजल रीजन। राफे क्या है? राफे जब फ्यूनिकल जो होती है बच्चों वो फ्यूज हो जाए किससे? सीड वॉल से, ठीक है। जो फ्यूनिकल है, जो सीड का स्टॉक होता है, वो किससे फ्यूज हो जाए? सीड वॉल से, तो हम उसको क्या कहते हैं? राफे कहते हैं। तो आई आई थिंक कि सारी चीज़ें हैं क्लियर हो गई है, एक एक पॉइंट को, एक एक जो टर्म है हमने क्लियर कर ली है। Is that clear? Done. तो चलिए आ जाइए next, dicotyledonous seed. The outermost covering of a seed is the seed coat. Seed coat has two layers, outer testa क्या बनेगा? Tegmen, inner tegmen, right. The hilum क्या होता है? स्कार होता है of the seed coat through the which developing seeds were attached to the fruit. Fruit से अटैच होता है तभी तो टूटता है, तभी तो स्कार बनाता है। Above the hilum is a small pore called a micropyle. Hilum के ऊपर एक माइक्रोपोर होता है जिसको हम माइक्रोपाइलर एंड कहते हैं, और उसी से क्या होता है, एब्जॉर्ब किया जाता है न्यूट्रिशन को। Within the seed coat is the embryo consisting of an embryonal axis. Embryonal axis होता है एंड टू कॉटिलिडन्स प्रेजेंट होती है।
The cotyledon are often fleshy and full of reserve food material. कैसी होती है? इस तरीके से होती हैं, फुल फ्लैशी होती हैं और सारा न्यूट्रिशन इसके प्र-, अंदर प्रेजेंट होता है, इसीलिए तो हम क्या कहते हैं ये नॉन एंडोस्पर्मिक होती है, पूरा एब्जॉर्ब कर लेती है nutrition. At the two end of the embryonal axis are present the radicle, ठीक है, यहाँ पर रेडिकल, यहाँ पे प्लूम्यूल, ये है embryonal seed and the plumule. The some seed such as castor, the endosperm formed as the result of double fertilization. Important बात, ठीक है, कुछ सीड की बात करें, कैस्टर में हमने क्या बोला था, एंडोस्पर्म प्रेजेंट होता है, कैसे होगा, डबल फर्टिलाइजेशन से बनेगा, ठीक है, किससे हम रिप्रेजेंट करते हैं, थ्री एन से, ठीक है, थ्री एन से रिप्रेजेंट करते हैं। Is a food storing tissue and called as endospermic seed. इसकी जो प्लॉइडी होती है वो होती है three N. In plants such as bean, gram and pea, the endosperm not present in mature seed. Endosperm maturity पे हमने बोली थी ये बात कि मैच्योरिटी पे वो सीड में क्या होता है, पूरा एंडोस्पर्म एब्जॉर्ब कर लिया जाता है तो मिलता ही नहीं है। And such seeds are called as non endospermic seed. Done. Structure of monocotyledon seed. Generally अब मोनोकोट का पहले डायग्राम पढ़ेंगे, ठीक है। यहाँ पर ये पूरा पार्ट देखोगे तो, ये पूरा पार्ट देखोगे तो नहीं, अभी भी नहीं विजिबल है। ये पूरा पार्ट देखोगे तो एंडोस्पर्म, ठीक है। अब देखो समझने वाली चीजें क्या हैं। यहाँ पर ये जो है कॉलेप्टाइल है और ये जो है कॉलराइजा है। क्वेश्चन पूछा जाता है कॉलेप्टाइल क्या है। कॉलेप्टाइल जो कि प्लूम्यूल को प्रोटेक्शन दे। I again repeat, covering of plumule is called as coleoptile. Caulorhiza, R radicle, R rhiza, ठीक है। राइज कॉल, अ, जो हमारी रेडिकल को प्रोटेक्शन दे वो होती है कॉलराइजा। दोनों टर्म को समझ लो। A sheath which covers the radicle is called as caulorhiza, rhiza radicle. Coleoptile, coleop प प प्लूम्यूल, ठीक है, जो प्लूम्यूल को, जो प्लूम्यूल को कवरिंग करे ऐसी शीथ कहलाती है कॉलेप्टाइल। ये दोनों चीज समझ में आ गई। एम्ब्रियोनिक लीव्स, ये एम्ब्रियोनिक लीव्स हैं, ये एम्ब्रियोनल एक्सिस है। एम्ब्रियोनल एक्सिस के ऊपर क्या होता है, हमेशा प्लूम्यूल होता है। I already told you in dicotyledon seed. उसके नीचे वाला पार्ट होगा रेडिकल। डन। ये एंड अब ये जो शीथ देख रहे हो तुम, ये वाली आर्क वाली शीथ, इसको हम बोलते हैं स्क्यूटेलम। क्या बोलते हैं? स्कूटेलम। स्कूटेलम क्या है? Shield shaped cotyledon. फिर हम बोलेंगे एल्यूरोन रीजन। ये एल्यूरोन रीजन हमारे डायकॉटिलेडन में नहीं था। ये क्या कर रहा है, इसको एक कवरिंग दे रहा है, इस पूरे एंडोस्पर्म को एक कवर दे रहा है, एक डिस्टिंक्ट लेयर को, जिसको हम कहते हैं एल्यूरोन। और एल्यूरोन क्या होती है, प्रोटीन रिच होती है। क्या होती है एल्यूरोन? प्रोटीन रिच होती है। लिख लें यहाँ पे, प्रोटीन रिच होती है। फिर हम बात करें सीड कोट की। Seed coat membranous and fuse within the fruit wall, fruit wall के अंदर होती है। एंडोस्पर्म, एंडोस्पर्म यहाँ पर प्रेजेंट होता है, न्यूट्रिशन देता है। Done everything. आ जाओ monocotyledon seed. Generally monocotyledonous seeds are endospermic, endospermic होते हैं, but some in orchid. Orchid जो होता है वो एंडोस्पर्मिक नहीं होता है। In the important, in the seeds of cereal such as maize the seed coat is membranous, membranous होता है सीड कोट। क्या होता है, generally fuse with fruit wall, fruit wall के साथ फ्यूज हो जाता है। Endosperm is bulky and store food, endosperm bulky होता है बहुत सारा, तभी तो फूड को स्टोर करके रखता है। The outer covering of endosperm separates the embryo by the proteinaceous layer, जिसको हम बोलते हैं एलिरोन लेयर, जो कि डायकोटिलेडन्स में नहीं प्रेजेंट होती है। The embryo is small and situated in the groove at one end. यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक ग्रूव के अंदर छोटी सी जगह में प्रेजेंट होता है। It consist of one large shield shaped cotyledon, जिसको हम बोलते हैं स्क्यूटेलम। अभी देखा था शील्ड बनी हुई थी पूरी एंडोस्पर्म, उसकी पूरी एपिथेलियम की। And the short axis with the plumule and the radicle, और प्लूम्यूल और रेडिकल उसमें प्रेजेंट होता है। Done. The plumule and radicle are enclose is a sheath which are coleoptile और कोलेराइजा। यदि प्लूम्यूल को कवर करेगा तो हम क्या बोलते हैं उसको, कोलेप्टाइल। यदि वो रेडिकल को कवर करेगा तो कोलेराइजा। स्कूटेलम क्या है, स्कूटेलम जो है वो शील्ड शेप होता है, कॉटिलेडन को शील्ड शेप देता है, वो होता है स्कूटेलम, राइट। तो इस तरीके से हमने क्या देखा, मोनोकॉटिलेडन और डाइकॉटिलेडन सीड्स का पूरा स्ट्रक्चर, कब हम उसको एंडोस्पर्मिक बोलेंगे, कब इसको हम नॉन एंडोस्पर्मिक बोलेंगे, कब हम इसको पेरिस्पर्मिक कह देंगे, राइट। तो इस तरीके से सीड भी अपना कंप्लीट हो गया है। अब अपन जा रहे हैं सारी फैमिलीज पर, यानी कि जो अब पार्ट आएगा उसमें हम पढ़ेंगे फैमिलीज, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स, उसका फॉर्मूला, जो कि हम रिलेट करेंगे पूरे चैप्टर। अब बच्चों जब अपन फैमिली पढ़ेंगे तो पूरे चैप्टर का रिवीजन हो जाएगा, कैसा अरेंजमेंट है, ठीक है, फ्लोरल पे अरेंजमेंट है तो कैसा है, वेनेशन है तो कैसा है, लीफलेट है तो कैसी प्रेजेंट है, राइट, कोरोला का क्या स्ट्रक्चर है, कैलेक्स कैसी है, एंड्रोशियम कैसा है, किसके साथ फ्यूज्ड है, किसके साथ फ्यूज नहीं है।
राइट। ये सब देखेंगे अपन फैमिलीज जब पढ़ेंगे। तो जब तक आपको क्या करना है, पूरा चैप्टर रिवाइज करना है, सारी चीज़ें क्लियर करनी है ताकि फैमिलीज को आप एक टेबुलर फॉर्म में बना सको, राइट। तो फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ, जब तक थैंक यू।